Hello viewers, welcome to Taxcel Guidelines. आज का हमारा टॉपिक है Unregistered Person से परचेज पर sales tax. Sales tax क्या होता है? Sales tax बेसिकली टैक्स होता है जो सेल्स पर आप देते हैं, उसकी एक परसेंटेज होती है डिफाइन, जो आपके सप्लाईज जो मेड करते हैं या गुड्स ख़रीदते हैं उस पर लगते हैं। Sales tax क्या होता है? इनडायरेक्ट टैक्स होता है जो अल्टीमेटली हमारा consumer end of the chain pay करता है, उसी पर उसका सबसे ज़्यादा लोड आता है। फिर इसके बाद sales tax जब पेमेंट कब करते हैं, जब हम sales tax रिटर्न फाइल करने जा रहे होते हैं उस वक्त हम sales tax पे करते हैं। Sales tax के क्या रेट होते हैं, किस परसेंटेज पर होता है? Registered person के लिए 18% of value of good supplies 18% लगता है गुड्स की जो सप्लाईज होती है, और Unregistered का होता है 22%। अब 22% के दो सेक्शन हैं, 18% आपका sales tax होता है, फिर उसके बाद 4% जो होता है उस पर फर्दर टैक्स लगता है। फिर sales tax की क्या ट्रीटमेंट होती है इसको कैलकुलेशन से सीख लेते हैं। ये आपके पास एक मैंने एक्सेल शीट पर वर्किंग बनाई है जिसमें मैंने आपको purchases अगर हम नॉन रजिस्टर्ड पर्सन से करते हैं या Unregistered Person से करते हैं तो उसकी किस तरीके से कैलकुलेशन होती है वो बताया है। Sales tax क्या होता है? एक तरीके से output tax होता है, और sales tax अगर हम जिस जो purchases पर लगता है वो हमारे लिए input tax होता है। इसको इस फॉर्मूले से डिफाइन किया गया। Output tax अगर हम आ, किसी को चार्ज करते हैं, फिर input tax हमें कोई चार्ज करता है तो वो एडजस्ट हो जाता है और हमारी टैक्स लाइबिलिटी निकल आती है जो हमें sales tax पेएबल होते हैं। Sales tax रेट क्या होते हैं? 18% होते हैं जो ऑलरेडी मैंने आपको डिफाइन किया है। और further sales tax क्या होता है? 4% जो Unregistered Person पर लगता है। तो ये एग्जाम्पल नंबर वन है जिसमें हमने Unregistered Person से कुछ purchases की है तो उसका डाटा है। सबसे पहले purchases from registered person है 45 लाख आ रहा है, purchases from unregistered person है 6 लाख आ रहा है, इंपोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल 9 लाख है, और इसी तरह सेल्स हमने की है रजिस्टर्ड पर्सन को 75 लाख की। तो इसका सोल्यूशन कर लेते हैं जिस तरीके ये उसी फॉर्मेट पर करेंगे जो ऊपर डिफाइन था, output tax minus input tax. Output tax क्या होगा हमारा, जो हमने सेल्स किया है रजिस्टर्ड पर्सन को उसका 18% होगा। ये आप जैसे फॉर्मूला देख लें, 75 लाख पर आपकी 18% लग रहा है। तो उसके बाद आप लेस करेंगे input tax, purchases from registered person से अगर हम लेते हैं तो उस पर 18% होगा जो उसने हमें चार्ज किया होगा, और इसी तरह इंपोर्ट ऑफ रॉ मटेरियल पर भी 18% होगा जो ड्यूरिंग इंपोर्ट हमें चार्ज हुआ है sales tax. इन दोनों को प्लस कर कर माइनस कर देंगे output tax से, तो हमारे पास टैक्स पेएबल आ जाएगा जो हमें during the tax period pay करना है, जो 378,000 की फ़िगर बनती है। फिर इसी तरह मैं एग्जांपल नंबर टू दिखा देता हूँ, उसमें थोड़ी फर्दर वर्किंग है sales tax की। परचेज़ हमने किया अगेंस्ट टैक्स इनवॉइस 30 लाख की की है, और परचेज़ अगेंस्ट कमर्शियल इनवॉइस सात लाख पचास हज़ार की की है और इसी तरह इंपोर्ट पर हमने बाईस लाख पचास हज़ार और सेल्स हमने रजिस्टर्ड पर्सन को की है साठ लाख की और इसी तरह Unregistered Person को सेल की है साढ़े सात लाख की। फिर इसकी इसी तरह हम लोग ऊपर वाले फॉर्मूलेट को लेते हुए हम लोग वैसे ही हम वर्किंग कर लेंगे आउटपुट की। सबसे पहले रजिस्टर्ड पर्सन पर हमने एटीन परसेंट लगा दिया, फिर उसके बाद Unregistered Person पर साढ़े सात लाख पर आप वो लगाएंगे एटीन परसेंट sales tax लगाएंगे, फिर उसी साढ़े सात लाख पर हम चार परसेंट लोड कर देंगे जो further tax है क्योंकि वो Unregistered है। इनको ऐड अप कर देंगे तो हमारे पास फिगर आ जाएगी पूरी output tax की। फिर इसके बाद <clears throat> फिर इसके बाद हम जाते हैं input tax पर। Input tax पर जाते हैं तो परचेज अगेंस्ट टैक्स इनवॉइस जो रजिस्टर्ड पर्सन हमें इशू करता है उस पर एटीन परसेंट लगा देंगे। फिर इसी तरह हमारे पास दूसरा है purchase against commercial invoice. Commercial invoice क्या होती हैं, जो Unregistered Person इशू करता है, तो वो हम क्लेम नहीं कर सकते हैं क्योंकि वो Unregistered है। Import of goods, import of goods पर एटीन परसेंट हमारे ऊपर लोड होता है तो उसको भी हम input tax पर क्लेम कर लेंगे और एडअप कर कर इसको आउटपुट output tax से माइनस कर देंगे। टोटल हमारे पास input tax आता है, इन दोनों को ऐड किया तो नौ लाख पैंतालीस हज़ार आता है हमारे पास input tax, जो कि हम output tax से माइनस कर देंगे तो हमारे टैक्स पेएबल निकल जाएगा जो ड्यूरिंग द टैक्स पीरियड हमें पे करना होगा। ये तीन लाख की फ़िगर निकल आई, ये हमारा टोटल टैक्स पेएबल है। इसी तरह ऊपर हमारे ऐसी फिगर निकल आई थी थ्री सेवेंटी एट थाउजेंड की, जो हमें वो एग्जांपल नंबर वन से फिगर आई थी टैक्स पेएबल की। तो इसी तरह हमारी वर्किंग होती है Unregistered Person की sales tax के लिए। तो थोड़ा आपको फर्दर और डिफाइन कर देता हूँ कि Unregistered Person का क्या होता है। Unregistered Person अपने कस्टमर्स पर sales tax चार्ज नहीं कर सकता क्योंकि वो इंटाइटल्ड नहीं है टैक्स इनवॉइस से, क्योंकि उसमें रजिस्टर्ड नहीं है sales tax में। इसी तरह हम किसी भी Unregistered Person का क्लेम नहीं कर सकते हैं input tax, क्योंकि वो sales tax पे ही नहीं कर सकता है। इसी तरह इनवॉइस जो इशू होती है टैक्स इनवॉइस, वो रजिस्टर्ड पर्सन ही कर सकता है और कमर्शियल इनवॉइस जो होती है वो Unregistered Person इशू करता है। तो होपफुली आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव video रही होगी। अब मिलते हैं नेक्स्ट video में, जब तक के लिए थैंक यू।